जो बच्चे जेई मेंस का एग्ज़ाम देने वाले हैं दो हज़ार इक्कीस के अंदर और जेई मेंस का फॉर्म भरने वाले हैं, तो जो कंपार्टमेंट इंप्रूवमेंट या फिर पहली बार एग्ज़ाम दे रहे हैं या फिर जिनका एसेंशियल रिपीट आ गया था वो एग्ज़ाम दे रहे हैं, तो उन सभी के अंदर एक डाउट रह जाता है कि हमें ट्वेल्थ अपीयरिंग लिखना है, ट्वेल्थ पास लिखना है। उसके लिए ध्यान रखना है जो बच्चे कंपार्टमेंट एसेंशियल रिपीट या फिर पहली बार एग्ज़ाम दे रहे हैं ट्वेल्थ का, उन सभी को ट्वेल्थ अपीयरिंग डालना है, यानी कि आप ट्वेल्थ क्लास में अपीयरिंग हो रहे हो, यही आपको डालना है। जो बच्चे पास हो चुके हैं उन्हें ट्वेल्थ पास लिखना है, जो बच्चे इंप्रूवमेंट एग्जाम दे रहे हैं उनको भी ट्वेल्थ पास ही लिखना है। इंप्रूवमेंट वाले बच्चे यानी कि जो ट्वेल्थ पास कर चुके हैं और अपने मार्क्स इंप्रूव करने के लिए इंप्रूवमेंट एग्जाम देना चाहते हैं, दोबारा बोर्ड एग्जाम देना चाहते हैं, उन सभी को भी जेईई मेंस के अंदर ट्वेल्थ पास लिखना होता है। पिछले साल भी यही था और इस साल भी यही रूल रहेगा कि आपको ट्वेल्थ पास फिल करना है। ट्वेल्थ पास फिल करने के बाद अगर आपसे मार्क्स मांगे जाते हैं कि आप अपने मार्क्स बताइए कितने मार्क्स आपके आए हैं, तो आप ट्वेल्थ के वही मार्क्स देंगे जो आपके मार्क्स आ चुके हैं, चाहे वो सेवेंटी फाइव परसेंट से कम है या ज़्यादा है, वो मैटर नहीं करता है, आपको अपने मार्क्स देने हैं। ये ध्यान रखना है कि आप एग्ज़ाम देने के लिए आपको सेवेंटी फाइव परसेंट चाहिए क्राइटेरिया नहीं चाहिए होता है, आपको एडमिशन के लिए सेवेंटी फाइव चाहिए होते हैं। यानी कि एग्ज़ाम तो वो भी दे सकता है जिसके पचास परसेंट है, वो भी एग्ज़ाम दे सकता है, पर जब वो एडमिशन कराने जाएगा तो वहाँ पे जब उसे ट्वेल्थ की परसेंटेज मांगी जाएगी या ट्वेल्थ की मार्कशीट मांगी जाएगी, वहाँ पे चेक करा जाएगा कि सेवेंटी फाइव परसेंट बैठ रहे हैं या नहीं बैठ रहे हैं। तो आप अगर इंप्रूवमेंट एग्ज़ाम दे रहे हैं तो आपको अपने मार्क्स फिल कर देने हैं। काउंसलिंग के समय जब आप इंप्रूवमेंट की मार्कशीट देंगे तो वहाँ पे आपके मार्क्स जो हैं वो देखे जाएंगे कि सेवेंटी फाइव परसेंट बैठ रहे होंगे, जो भी रूल्स हैं इंप्रूवमेंट एग्जाम के उसके अकॉर्डिंग, तो आपका एडमिशन हो जाएगा। इंप्रूवमेंट एग्जाम के रूल्स आप ऑलरेडी जानते हैं, जो जेईई मेंस वाले बच्चे जो एग्जाम देने वाले हैं, कितने सब्जेक्ट में देना है कितने सब्जेक्ट में नहीं देना है। अगर आप पाँच से कम में दे रहे हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है कि सारे सब्जेक्ट में देना है, ये बात आपको पहले भी आप सभी जानते ही होंगे। तो आपको ध्यान रखना है इस चीज़ का। आपको समझ आएगा, कोई आपको डाउट कमेंट कर सकते हैं, कोई भी आपको नोटिस होते हैं इस बात करेंगे। Thank you. तो यहाँ पर एक नई अपडेट आई है जो मैं इसी वीडियो के साथ अटैच कर रहा हूँ। अभी अभी जो इन्फॉर्मेशन ब्राउचर है, जो ऑफिशियल वेबसाइट पर आपकी पीडीएफ आई थी वो अब नहीं दिख रही है, गायब हो चुकी है। तो हो सकता है कोई एरर हो या हो सकता है कुछ चेंजेस करने वाले हो, जैसे कोई अपडेट हो गया आप सभी को इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। थोड़ा सा आपसे वेट करें, कुछ चेंजेस अगर होते हैं सेवेंटी फाइव परसेंट को लेकर या फिर किसी भी चीज़ को लेकर तो पता चल जाएगा। अभी के लिए पीडीएफ हटा दी गई है, यानी कि पीडीएफ हमें शो नहीं हो रही है। ऐसा कई बार हो जाता है कि बस सीबीएसई की वेबसाइट पर भी कोई पीडीएफ आती है, गायब हो जाती है, फिर दोबारा आ जाती है। देखते हैं अगर पीडीएफ में कुछ चेंजेस होते हैं नहीं होते हैं। थोड़ा सा आपसे वेट करिए। Thank you.